नमस्कार, Ekmat Post में आपका स्वागत है। मैं हूं सर्वेश कुकरा। दो तरह के लोग होते हैं, एक आम लोग और एक खास लोग। कई बार आम लोग वो खास काम कर जाते हैं जो खास लोग नहीं कर पाते। और मेरे साथ स्टूडियो में एक आम आदमी है, बप्पी जैन चाय वाला। इनकी चाय की दुकान है छोटी सी हांसी के चौपटा बाज़ार में, लेकिन इनके काम जो हैं वो बेहद खास हैं। और काम इसलिए भी खास हैं क्योंकि उस कामों में इनका अपना कोई लालच नहीं है। ये उन बेजुबान पक्षियों की जान बचाने के लिए मुहिम चलाए हुए हैं पिछले कई साल से। और कई साल से मैं इनको देखता भी आ रहा था कि किस तरह से इन्होंने कवायद शुरू की, जो चाइनीज़ डोर की चपेट में आने से पक्षी मर जाते थे, घायल हो जाते थे, उनको बचाने के लिए इन्होंने मुहिम चलाई। उस चाइनीज़ डोर पर लगाम लगवाने के लिए इन्होंने मुहिम चलाई। लेकिन विडंबना ये है कि सिस्टम जो हमारा ख़राब हो चुका है उसकी भेंट ये मुहिम आज तक चढ़ी हुई है और सपना इनका वो साकार नहीं हो पाया, चाइनीज़ डोर बंद नहीं हो पाई, पक्षी आज भी मर रहे हैं, घायल हो रहे हैं, लेकिन इनका हौसला टूटा नहीं है। आज भी इनकी मुहिम जारी है। इनसे बातचीत करेंगे क्योंकि बेजुबान पक्षी आकर किसी को कह नहीं सकते, उनकी जुबान ये बने। इन्होंने उनकी बात ऊपर तक उठाई और शायद हिंदुस्तान का कोई ऐसा महकमा नहीं है, कोई मंत्रालय नहीं है, कोई सरकार नहीं है जिसको इन्होंने चिट्ठी ना लिखी हो, चाहे वो राज्य सरकार की बात हो चाहे केंद्र सरकार की बात हो। राज्य सरकार में मुख्यमंत्री को उन्होंने चिट्ठी लिखी, गृह मंत्री anil vij को चिट्ठी लिखी, केंद्र सरकार में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक को उन्होंने चिट्ठी लिखी, पीएम ऑफिस में इन्होंने अपनी डाक पहुंचाई, वहाँ से रिपोर्ट्स भी मांगी गई, हालांकि हरियाणा से भी रिपोर्ट मांगी गई, हरियाणा के डीजीपी ने भी रिपोर्ट्स मांगी, पुलिस क्या कर रही है, लेकिन सब पर लीपापोती। डिटेल से बात भी करेंगे। सबसे पहले बप्पी जैन से बात कर लेते हैं। बप्पी, आपका अभियान वाकई सराहनीय है, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। ये अलग बात है कि अंजाम तक चीज़ें नहीं पहुंची, चाइनीज़ डोर आज भी बिक रही है।
सर, मैंने इसके लिए प्रधानमंत्री को शिकायत भेजी, किला बाजार पुलिस चौकी में दी और सिटी एसएचओ को दी, एसडीएम को भी शिकायत भेजी है, उपायुक्त इसार मोदी को भी शिकायत भेजी है और प्रधानमंत्री को भी भेजी है, राज्यपाल को भी भेजी है, गृह मंत्री anil vij को भेजी है, और गृह मंत्री अपने अमित शाह को भी भेजी है शिकायत। लेकिन डोर बेचने वाले पर जो है ना वो पुलिस की मिली भगत से शहर में डोर बिक रही है।
मैं आपसे डिटेल में बात करूंगा। मैं बता दूं कि इनकी छोटी सी दुकान है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, और बहुत कम आमदनी होती है। हालांकि मेरा ये बताने का उद्देश्य नहीं था कि भाई ये बहुत ज़्यादा पैसा नहीं कमा पाते हैं, लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि कमाई ना होने के बावजूद बहुत ज़्यादा दुकान में इनका बहुत सा पैसा इन्हीं चीज़ों पे खर्च हो रहा है। जो डाक भेजी जा रही हैं, शिकायतें भेजी जा रही हैं, आरटीआई मांगी जा रही हैं, वो सब जेब से लग रहा है। और किसके लिए? उन बेजुबान पक्षियों के लिए। मैं सीधा सा सवाल आपसे ही पूछता हूँ कि अब तक आप ये जो काफ़ी सारे पेपर्स तो आपके मेरे हाथ में भी हैं, मैं आपको दिखा दूँ, ये चिट्ठियाँ हैं काफ़ी सारी, ये आप भेजते हो, आपकी कोई फ्री में टाइप करके भेज देता है, पैसे लगते हैं ईमानदारी से?
पूरे पैसे लगते जी, एक भी पैसा कम नहीं लेता।
तो आपकी कमाई इतनी ज़्यादा तो है नहीं, आपको अंबानी अडानी तो है नहीं, लेकिन फिर भी इस पर आप बहुत पैसा खर्च कर रहे हैं, मतलब क्या? मतलब
सर, एक ये मेरा मुद्दा है, मैं एक दिन अखबार पढ़ रहा था, नॉर्मल अखबार जैसे, उस पर गुजरात के अहमदाबाद में एक लड़की स्कूटी से जा रही थी 2015 में। तो मैंने देखा उसके स्कूटी से अचानक ना तीस टाके है उसके गर्दन पर। तो मैंने उसी दिन से जो मुहिम जो पहले भी चली हुई थी, फिर मैंने उसी दिन से मुहिम और तेज़ कर दी थी। मैंने कई बार इसको एसडीएम को भी फ़ोन के माध्यम से कहा, एसपी से भी मेरी बात होती रहती है, अभी मेरी परसों भी बात हुई एसपी से, लेकिन उन्होंने कहा जी हमारे अधिकारी काम कर रहे हैं। मैं बोला जी वो अधिकारी कोई काम नहीं कर रहे बाकायदा। लेकिन डोर की जो है ना शहर में आप ये सोलह फरवरी को बसंत पंचमी है और बाज़ारों में चाइनीज डोर की स्टॉल जो है 2015 के बाद भी पुलिस वालों ने कई जगह दबाव में गृह मंत्री से एक लेटर आया 2020 में और गृह मंत्रालय के दबाव में उसने शिकायत करके उन्होंने बोला जी हम कार्रवाई करेंगे। मैं बोला जी दो तीन दुकानदारों पर पहले मुकदमे दर्ज करो, चाइना डोर बिक रही है, आप अपने आदमी को भेजकर वहाँ चलो, मैं आपको मौके का मुआयना करवा देता हूँ बाकायदा। लेकिन उन्होंने दुकानदार उन्होंने पुलिस वालों ने मेरे साथ जो है ना और वो जाने को तैयार नहीं हुए। बोला जी हम अपनी कार्रवाई करेंगे। मैं वहाँ किला बाजार चौकी में भी गया, नो बोला जी आप तो ये डोर डोर की क्या हो, नो बोला जी छोरिया भी बाज जाए इन पर लगाम लगा लो ना। मैं बोला जी सर मैं आप पुलिस वाले की तरह नहीं आया, मैं एक आम सदस्य के लिए आया हूँ, आपकी वर्दी के रूप से हिसाब से नहीं आया। तो मैं आप अपने वर्दी के हिसाब से बात मत करो, आप नॉर्मल बात करो, जैसे मैं भाई एक ग्राहक आया हूँ, जैसे कोई कस्टमर आया हूँ, जैसे मेरी दुकान पे जैसे आते हैं। लेकिन उन्होंने मेरे साथ जो है ना, मैं उसकी बात से अभी भी संतुष्ट नहीं हुआ। अब डोर शहर में सर बिक रही है, मैं इसके लिए जो बेहद परेशान हूँ। और कई बार जो लोग मेरा मजाक भी उड़ाते हैं, भाई डोर बिक रही है, क्या कर लिया तूने। हाँ।
देखिए, ये हम लोगों की एक मतलब सोच है, हम खुद भी नहीं करेंगे, किसी को करने भी नहीं देंगे। ये शख्स जो है करना चाहते हैं, इनकम का सोर्स इनका बेहद एक मामूली है, गुजारे लायक है, उसके बावजूद ये बीड़ा उठाए हुए हैं कि बेजुबान पक्षियों की जान बचे। लेकिन जो फेसबुक पे ढकोसले करते हैं, बैनर्स लगाते हैं, save water save birds, उन वो लोग इस तरह की धरातल पे मुहिम नहीं चलाते हैं। धरातल पे मुहिम ऐसे लोग चलाते हैं, मेरे साथ बैठे हुए हैं, आप इनकी बातें ध्यान से सुनिए। और मेरा ये रिक्वेस्ट आपसे ये है कि ये एपिसोड आप पूरे ध्यान से देखेंगे और जब आपको लगेगा कि वाकई एक आदमी इतनी शिद्दत के साथ में मेहनत कर रहा है, लगन के साथ में ये काम कर रहा है, बावजूद उसके सिस्टम क्यों नहीं इसको समझ रहा, उस पर रोक क्यों नहीं लगाई जा रही और क्यों हर चीज़ को हवा में उड़ाया जाता है। मैं आपको एक जवाब पढ़ के सुनाता हूँ। दरअसल ये एक जवाब हांसी पुलिस की तरफ से डीजीपी हरियाणा को भेजा गया था। दरअसल डीजीपी हरियाणा ने हांसी पुलिस को एक चिट्ठी लिखी थी और उसमें पूछा गया था कि भप्पी जैन चाय वाले ने जो शिकायत की है, चाइनीज़ डोर पकड़ी जाए, बंद करवाई जाए, उस पर आपने क्या कार्रवाई की। और जो जवाब हांसी पुलिस का गया वो आप एक बार सुन ले, मैं यूं का यूं पढ़ के बताता हूँ तो आपको भी हैरानी होगी कि भाषा क्या है और कैसे एक मामले को निपटाया जाता है।
ये 27 फरवरी 2020 का की चिट्ठी है, 27 फरवरी 2020 की। हांसी पुलिस की तरफ से डीजीपी हरियाणा को ये चिट्ठी लिखी गई है और इसमें विषय ये था कि शिकायत अजाने अमित जैन, भप्पी जैन, चाय वाला, चौपटा बाजार, हांसी, जिला हिसार, इन्होंने जो शिकायत की थी उसके बारे में जवाब दिया गया और शिकायत का जो सार था वही भी इसमें लिखा गया है कि चाइनीज़ डोर की बिक्री पर तुरंत प्रभाव से रोक लगाने बारे। और उसमें आप ये सुनिए, आप ये सुनिए कि हांसी पुलिस क्या कहती है। हांसी पुलिस ने लिखा है कि शिकायतकर्ता द्वारा ये शिकायत चाइनीज़ डोर की बिक्री बारे दी गई है, जिस संबंध में पतंग बेचने वाले दुकानों पर रेड करके खाना तलाशी तैयार की गई। आप शब्दों में गौर करिए, जिस पर गवाहों के हस्ताक्षर करवाए गए और इस संबंध में आम जनता व दुकानदारों को चाइनीज़ डोर के नुकसान को लेकर नुकसान बारे जागरूक किया गया। बहुत बड़ा काम किया हांसी पुलिस ने, उन्होंने शहर को जागरूक कर दिया, दुकानदारों को जागरूक कर दिया। और आगे लिखा है कि भविष्य में इस बारे ध्यान रखने बारे भी जागरूक किया गया। वाह। आगे एक लाइन और लिखते हैं, इस संबंध में स्पेशल तौर पर ज़्यादा से ज़्यादा कर्मचारियों की गश्त बढ़ाई गई है। अब आप हैरान ये होंगे, चोरियों को बरामद करने में पुलिस की गश्त जितनी बढ़ती है आपको पता है, लेकिन यहाँ ये लिख रहे हैं कि चाइनीज़ डोर बेचने वालों पर काबू पाने के लिए पुलिस कर्मचारियों की गश्त बढ़ाई गई है। और आगे लिखते हैं आखिर में, और आदेशों की पालना सख्ती से की जा रही है, इसलिए शिकायत के दफ्तर दाखिल किया जाए। शिकायत का निपटारा हो गया सर, शिकायत का निपटारा पुलिस ने ये बोल के कर दिया। उन्होंने जो तर्क दिए हैं वो आपने सुन लिए कि किस तरह से शिकायतें निपटा दी जाती हैं कागज़ों में। और साथ में उन्होंने दो तीन कागज़ और लगाए हैं जिसमें ये दिखाया गया है कि लाल सड़क पे इस इस दुकान पे रेड की, कुछ नहीं बरामद हुआ, ये लिखा गया है। जनता जानती है क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, अखबारों में सुर्खियाँ भी बनी थी, लेकिन सिस्टम है, उंगली किसी पे दुकानदार पे नहीं उठा रहे हैं, लेकिन सिस्टम पे उठा रहे हैं कि सिस्टम काम कैसे करता है। मतलब एक आम आदमी एक शिकायत करता है, हर किसी के लिए वो शिकायत वाजिब हो सकती है, हर किसी के लिए शिकायत वो फ़ायदेमंद हो सकती है, समाज के लिए, सिस्टम के लिए, खास करके इकोसिस्टम के लिए। जो इकोसिस्टम है उसको बनाने में इनकी एक शिकायत काम आ सकती है, कारगर हो सकती है, अगर जो हमारा सिस्टम है पुलिस का, प्रशासन का, वो इसको समझे और हम खुद भी इसको समझें तो वो वाकई बहुत फ़ायदे की चीज़ हो सकती है। लेकिन हर कोई ना तो इनको गंभीरता से ले, लेता है, ना इनकी शिकायतों को गंभीरता से लेता है। हाँ, कागज़ों की खानापूर्ति जरूर की जाए, जैसे मैंने आपको सुना दिया, आपने स्क्रीन पे देख भी लिया होगा वो जवाब। इस तरह से खानापूर्ति होती है। अब मैं आपको कुछ इनकी एप्लीकेशंस दिखाता हूँ, इन्होंने कहाँ कहाँ भेजी हैं।
ये एक एप्लीकेशन है इनकी, ये मुख्यमंत्री हरियाणा को इन्होंने भेजी। इसमें भी इन्होंने यही लिखा, cm window में ये लिखा गया, cm window में इन्होंने शिकायत लगाई कि चाइना डोर बेचने वाले दुकानदारों पर कानूनी कार्रवाई की जाए। पूरी चिट्ठी है, विस्तार से चिट्ठी है, लेकिन कोई हल इसका नहीं निकला। इस पर नंबर ज़रूर लगा है तीन जनवरी 2020 का। मैं बता रहा कई साल से ये एक्टिव हैं। ये आप पकड़िए इसको एक बार।
शिकायत पेंडिंग है सर ये अभी, ये देखो ही करके।
हाँ, एक ये जीमेल की कॉपी है, ये मेल करवाते हैं, किसी के पास जाते हैं, जो सर्विस सेंटर होते हैं उनको पैसा देते हैं, उनसे शिकायत बनवाते हैं, उनसे मेल करवाते हैं। उद्देश्य ये नहीं है कि इनका कोई घर भर जाएगा, उद्देश्य सिर्फ एक है कि जो पक्षी आसमान में उड़ रहे हैं, परिंदे आसमान में उड़ रहे हैं, बेजुबान हैं, उनकी आकस्मिक मौत ना हो उन तारों में उलझ के, उन डोर में उलझ के। जो चाइनीज़ डोर है वो पक्षियों को अपाहिज बनाती है या उनको मार देती है। ये anil vij हैं, हरियाणा के गृह मंत्री हैं, उनको मेल किया गया, उनको शिकायत की गई, चिट्ठी लिखी गई, कुछ नहीं हुआ। ये, ये एक चिट्ठी गृह मंत्रालय से आई, पुलिस में आई, लेकिन उसके बावजूद फिर कुछ नहीं हुआ। अच्छा, एक चिट्ठी इन्होंने मेनका गांधी को भी लिखी है। ये चिट्ठी आप देखिए, ये मेनका गांधी को लिखी है। मेनका गांधी को इसलिए लिखी है क्योंकि वो पक्षियों के लिए, और आपको मालूम है कि बचाने में उनका बड़ा सहयोग रहता था या इसके लिए वो एक्टिव भी रहती थी, तो इन्होंने, उनको लगता था कि भाई उनको बचाने के लिए शायद मेनका गांधी कुछ कर पाए। इन्होंने उनको चिट्ठी लिखी है, इसमें साथ में स्पीड पोस्ट की रसीद भी अटैच है, नहीं हुआ। फिर आ जाइए, ये सीएम ग्रीवेंसेस रिड्रेसल फोरम है, वही।
ये इसमें पुलिस वाले ने लिख दी चाइनीज डोर नहीं बिक रही है। ये cm window की जो कॉपी है मेरे पास, ये पुलिस वाले ने अपनी ही रिपोर्ट बनाकर बगैर संतुष्टि के अपने आप लिख दी कि चोर नहीं बिक रही, जबकि मैंने आरोप भी लगाया था कि डोर शहर में बिक रही है, पुलिस की मिली भगत से बिक रही है, दुकानदार की मिली भगत से।
देखिए कमाल की बात है, ये ये शिकायत में कहते हैं कि डोर बिक रही है, ये डोर बिकती हुई को दिखा देंगे जाके साथ में, लेकिन जब कंप्लेंट आती है और कंप्लेंट को ये कह के दफ्तर दाखिल कर देते हैं कि जी डोर नहीं बिक रही, ख़त्म मामला। यही बात है।
हाँ जी,
चलिए इसके बाद में मैं आपको दिखाता हूँ कि ये एक और है, ये पीएमओ को शिकायत की गई है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को, इसी मामले को लेके।
दस जनवरी दो हज़ार बीस की जी।
हम्म, वहाँ से इनके पास कॉपी तो आती है लेकिन समाधान वहाँ से भी नहीं निकलता है। आप ये देखेंगे, ये और मेरे पास बहुत सी शिकायतें हैं, शायद ये अगर मैं ये गिनवाऊंगा आपको तो ये बहुत शिकायतें हैं, दुनिया भर की शिकायतें ये कर चुके हैं, लगातार करते आ रहे हैं। क्या दिखा रहे थे आप बताइए लास्ट में?
जी जी सर, cm window की जो ये शिकायत है कर नगर परिषद में जो ये
हाँ, एक ये cm window की शिकायत आई है और ये उसका जवाब दिया है इंचार्ज किला बाजार चौकी हांसी ने, दरखास्त चाइनीज़ डोर के संबंध में अधिकारी नियुक्त करने बारे। इन्होंने लिखा है कि एक परिवाद है इनकी तरफ से जो पीएमओ को लिखा गया, अमित जैन, बप्पी जैन की तरफ से। इनका नाम अमित जैन है, वैसे इनको बप्पी कहते हैं और बप्पी चाय वाला के नाम से ही मशहूर है, जैसे मैंने आपको बताया था। और ये ये सिर्फ दो लाइन लिखते हैं कि हांसी में चाइनीज़ डोर बेचने बारे शिकायत प्राप्त हुई है, इसलिए परिवाद हजा की कार्यवाही हेतु अधिकारी नियुक्त किया जावे ताकि दुकानों पर रेड करके तलाशी अमल में लाई जाए। किला बाजार चौकी ने लिख दिया है थाना शहर हांसी को लिख दिया जी। उसके बाद में उसके बाद में कुछ नहीं हुआ।
ये भी सर है कि अब भेजी है बारह जी तारीख को, और ये मेल
अच्छा, एक अभी इसी साल उन्होंने 11 जनवरी को भी एक चिट्ठी भेजी है फिर से गृह मंत्री anil vij के नाम। लेकिन दिक्कत ये है, हाँ बिल्कुल, ये अखबारों की कटिंग इन्होंने लगाई है जो अखबारों में छपते रहे समाचार, लेकिन दिक्कत ये है कि इतनी शिकायतें लिख चुके हैं, इनके पास में मेरे ऑफिस में एक थैला भरा हुआ है और थैले का वजन ज़्यादा नहीं तो साढ़े चार पाँच किलो वजन होगा उसका, वो शिकायतों से भरा हुआ है।
ये इसकी मेल, ये कटिंग है इसके साथ जो है।
लेकिन आज तक भी कोई एक शख्स ऐसा नहीं पकड़ा गया जो चाइनीज़ डोर बेच रहा था। और ये सबको पता है कि चाइनीज़ डोर खूब बिक रही हैं, पक्षी पक्षी मर रहे हैं, पक्षी घायल हो रहे हैं, कोई इलाज कराने वाला नहीं है। लेकिन सिस्टम में सुधार कब आएगा, ये आप मुझे कमेंट करके बताएं।
सर ये जो डोर बिक रही है इसके लिए पक्षियों के साथ साथ मानव जीवन के लिए भी खतरनाक बताई गई है ये जो। और ये डोर जो है ना पुलिस वाले की मिली भगत से बिक रही है, बगैर पुलिस वाले के मिली भगत से दुकानदार नहीं बेच सकता, उसकी ताकत नहीं है इतनी।
ये सच्चाई है। और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी ने भी ये कहा हुआ है कि चाइनीज़ डोर आप नहीं बेच सकते हैं, वो पर्यावरण के लिए ख़तरा है, उस पर रोक लगाई जाए और उस पर ऐसे ऐसे सेक्शंस भी इम्पोज कर की जा सकते हैं अगर पुलिस चाहे तो। लेकिन पुलिस कब चाहेगी, ये एक बड़ा सवाल है।
पुलिस जो है ना जब चाहेगी, जब एक आधा कोई हादसा बढ़ जाएगा, वो बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं कोई हादसा बढ़े और वो खुशी मनाने का इंतज़ार करे।
ये ठीक कह रहे हैं, पक्षी पक्षी नहीं, कई बार ये मानव के लिए भी बहुत संकट पैदा कर सकती है और कई बार हुआ भी है। जो लोग कई बार बाइक पे, स्कूटर्स पे, साइकिल पे या पैदल जा रहे होते हैं, उनको भी चोटिल किया इसी चाइनीज़ डोर ने। और कईयों के
और जबकि ये डोर जो है ना भारत में बनने की बजाय जो है ना भारत की बनने वाली डोर नहीं बेच रहे दुकानदार। और जबकि चीन पाकिस्तान मिलकर अब अपने बॉर्डर पे सैनिक जो है उन पे हमला करता है, और जब भी उसका जो फ़ायदा होता है डोर बेचने का, वो ग्रांट जो है वहाँ जाती है जो उसकी कमाई है। और लेकिन फिर भी दुकानदार जो है ना अपने भारत के नागरिक होने के नाते वो कहते हैं हम भारत है, लेकिन डोर चाइनीज बेच रहे सर।
अब देखिए, अब दिक्कत ये है कि भाई आम आदमी है, बप्पी जैन चाय वाला एक आम आदमी है, हांसी के चौपटा बाजार में छोटी सी चाय की दुकान है, छोटी सी इतनी है कि उसमें दो आदमी मुश्किल से बैठ सकते हैं। वो आदमी जब इतनी जानकारी रखता है, इतना सोचता है देश के बारे में, देश के लोगों के बारे में, पक्षियों के बारे में, तो आम जनता कब सोचेगी, सिस्टम कब सोचेगा, सिस्टम कब सुधरेगा?
आप अपने कमेंट ज़रूर लिखें और इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि जहाँ तक की खबर पहुँचनी चाहिए और जहाँ से कार्रवाई होती है वहाँ ये पहुँचे और फिर कार्रवाई अमल में आए।
तो मैंने इस बारे में अभी जनवरी में ही शिकायत भेजी है पीएमओ को। मैंने इसको ये पीएमओ को लिखा है कि भी जो सब हरियाणा के हरियाणा के नहीं, सब पूरे भारत में पुलिस थाने और पुलिस चौकी में और एसडीएम कार्यालय में जो सरकारी विभाग आते हैं उन कार्यालय में जो है ना टोल फ्री नंबर जारी लिखवाया जाए और उन शिकायतकर्ता का नाम गुप्त रखा जाए, जाकि जो टोल फ्री नंबर से लोग अपनी खुलकर शिकायत दर्ज करवा सके और डोर बेचने वालों पर शिकंजा कसा जा सके।
बिल्कुल बड़ी बात यह है कि जनता को दिख रहा है डोर बिक रही है, दिख पुलिस को भी रहा है, लेकिन आंखें मूंदी जा रही हैं। ये आँख कब खुलेंगी? आपके कमेंट्स के बाद में, आपकी शेयरिंग के बाद में हो सकता है कि ये चीज़ें कमल में लाइए।
अब ये सर,
बताइए।
अब ये 16 जन फरवरी को बसंत पंचमी है। अब पुलिस को देखना ये होगा कि भी डोर ऐसे ही बिकती रहेगी या वो दुकानदार चाइनीज डोर बेचने वाले पर पुलिस लगाम लगा सकेगा।
आप अपने कमेंट करें और बप्पी जैन के बारे में भी आप लिखें, इनकी मुहिम जो है इससे आप कितना इत्तेफाक रखते हैं, क्या लगता है आपको कि ये मुहिम हर किसी व्यक्ति को चलानी चाहिए, हर कोई व्यक्ति किसी न किसी समस्या के लिए, किसी चीज़ के लिए आगे आए, शिकायत लेके आए, सिस्टम को सुधारने की कोशिश करे, प्रेरणा ले सकते हैं, प्रेरणा कहीं से भी ली जा सकती है और ऐसे लोगों को प्रोत्साहन भी मिलना ही चाहिए। आप देखते रहे Ekmat Post. नमस्कार।